नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं सिप्ला टैबलेट्स के बारे में। दोस्तों सिप्ला जो होता है ये एक फार्मास्यूटिकल कंपनी होती है, मतलब ड्रग्स मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, जो कि ड्रग्स को, जैसे वो चाहे टेबलेट्स हो या फिर इंजेक्शन्स हो या फिर कुछ इनहेलर की फॉर्म में आती है ड्रग्स वो हो, या फिर कुछ क्रीम्स ऑइंटमेंट हो गए, सिरप्स हो गए, इन सभी को बनाने वाली ये एकमात्र कंपनी है। चूँकि ये फार्मास्यूटिकल कंपनी है तो एक काफ़ी प्रकार की दवाइयाँ जो ड्रग्स होती है वो बनाती है, जैसे एंटीबायोटिक्स हो गई, एजिथ्रोमाइसिन या फिर एम्पीसिलिन हो गई, सिप्रोफ्लोक्सासिन हो गई, ये सारी एंटीबायोटिक्स है, तो इन सभी को बनाने का काम करती है। इसके अलावा जो हार्ट की कंडीशंस में ड्रग्स यूज में ली जाती है उनको भी बनाने का काम करती है, जैसे बीटा ब्लॉकर्स हो गई या फिर कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स हो गई या फिर एसी इनहिबिटर्स जिसको एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम इनहिबिटर्स बोलते हैं, तो इनको भी बनाने का काम ये करती है। इसके अलावा रेस्पिरेटरी कंडीशंस की जो ड्रग्स आती है जैसे साल्ब्यूटामोल, एल्ब्यूट्रोल हो गई, या फिर कुछ एंटीहिस्टामिन ड्रग्स जैसे मोंटेलुकास्ट हो गई, सिट्राजीन हो गई, इन सभी को बनाने का काम ये cipla company ये करती है। तो ये सुनिश्चित हो गया अपने को कि ये सिप्ला जो है वो कोई स्पेसिफिक ड्रग सॉल्ट नहीं है, ये एक ड्रग्स मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है जो कि काफ़ी प्रकार की दवाइयाँ बनाती है। इसके अलावा काफ़ी कंपनीज है जो और भी दवाइयाँ बनाती है, जैसे अबॉट कंपनी हो गई या फिर डॉक्टर रेड्डी फार्मास्यूटिकल कंपनीज हो गई, सन फार्मास्यूटिकल कंपनी हो गई। ये सारी क्या होती है, कंपनी होती है जो कि कुछ स्पेसिफिक ड्रग सॉल्ट होते हैं तो उनको अपने नाम से, अपने जो ब्रांड नेम होते हैं उनसे बेचने के लिए ये अपना नाम रख देती है। जैसे कोई पैरासीटामोल एक ड्रग सॉल्ट आता है, अगर ये जो सिप्ला है, सिप्ला फार्मास्यूटिकल कंपनी है, ये अपना नाम रख देती है, कोई भी पैरासिप नाम रख दी, तो ये ब्रांड नेम होते हैं, लेकिन उसमें जो ड्रग सॉल्ट होता है वो एक ही होता है, पैरासीटामोल। या फिर जैसे पोविडीन आयोडीन जो क्रीम आती है या फिर कोई लिक्विड में ये आता है सॉल्ट, तो उसका नाम आपने काफ़ी बार देखा होगा, जो सिप्लाडीन नाम करके जो क्रीम आती है, तो इस तरह से अपना नाम रख देती है, इसको ब्रांड नेम बोलते हैं। लेकिन उनमें जो ड्रग सॉल्ट आता है उसमें एक ही आता है, पोविडीन आयोडीन। तो इस तरह से cipla company के बारे में अपन आज बात की है कि आखिर है क्या है। अब बात कर लेते हैं इसके कुछ साइड इफेक्ट्स के बारे में। तो दोस्तों ये काफ़ी प्रकार की ड्रग्स बनाती है, तो इसमें स्पेसिफिक साइन सिम्टम्स ये सॉरी साइड इफेक्ट्स नहीं प्रेजेंट होंगे, लेकिन कुछ कॉमनली साइड इफेक्ट्स होते हैं जो सभी ड्रग्स में देखे जाते हैं, जैसे नोजिया, जी मचलाना हो गया, या फिर वोमिटिंग, उल्टी आना हो गया, या फिर कुछ जैसे डिजीनेस, चक्कर आने हो गए। ये कुछ साइन सिम्टम्स होते हैं जो सभी ड्रग्स के कॉमनली देखे जा सकते हैं। और जो स्पेसिफिक साइड इफेक्ट्स होते हैं वो ड्रग बाय ड्रग अलग अलग रहते हैं। जैसे एजिथ्रोमाइसिन हो गई जो एंटीबायोटिक है, उसमें स्किन रैशेज पाए जा सकते हैं, या फिर जो साल्ब्यूटामोल होती है जो ब्रोंकोडायलेटर्स होती है उसमें शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ भी मिल सकती है। तो ये साइड इफेक्ट्स अलग अलग रहते हैं अलग अलग दवाई के। तो दोस्तों वीडियो थोड़ी भी इन्फॉर्मेटिव लगी हो, थोड़ी भी नॉलेजेबल लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड कमेंट जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.